के वल जित्ती आदमी ही इतिहास रच्टा है और्णरी आदमी तो के वल टार्गेट पूरे करने में लगा रहता है कुछ ऐसे लोगों की बात करूँ है जिनसे मैं बड़ा इंस्पायर हुआ इनका नाम ता लांस नायक ध्यान सिंग ध्यान सिंग होकी में इतने जादू कर थे कि यह दिन में तो खेलते थे रात में भी खेलते थे जब बिजली नहीं थी सुराज की रोशनी में तो खेलते थे चंद्रमा की रोशनी में भी खेलते थे और जब चांद की रोश्णी में खेलते थे, इनका नाम पड़ गया ध्यान चंद, और ध्यान चंद, 1936 जर्मनी के ताथ, उलम्पिक्स होकी वर्ल्ड कप फाइनल, 25,000 लोग उस दिन स्टेडियम में खड़े थे ध्यान दीजेगा, 25,000 लोग उते बढ़ा हुआ स्टेडियम, 16-1 से, जर्मनी को रोंद डाला, और 15 गोल अकेले दागे थे, दुनिया का सबसे बड़ा तानाशा, हिटलर उस दिन स्टेडियम में था, और आया नीचे, बोला तो होकी तोड़ो इसकी, इसकी होकी तोड़ो, चुमबक निकलेगी, कैसे ये चपकागी खिलता है, चुमबक मैं ध्यानचन, आर्मी में काम करता हूँ, तभी, दुनिया का तानाशा, उनको बोला, ध्यानचन, तुम्हेरे दे देश ने तुम्हें क्या दिया है, आज भी सूबेदार हो, जर्मनी से खेलो, एयर फेल्ड मार्शल बना दूँग आज ही, जर्मनी आ जाओ, एयर फेल्ड अब बात देश के आगई थी यो उन्होंने जवाब दिया मैं जिन्दधी में भूलता नहीं सुनना चाहेंगे सुनना चाहेंगे मेजर ध्यांठ्चन नNGको कहां सथाब मिस्टर हिट्लर मेरे देश की जिम्मेदारी नहीं है मुझे आगे बढ़ाने की ये मेरी जिम्मेदारी है अपने देश को आगे बढ़ाने की अपने देश से खेलुआ अपने देश से खेलुआ